हेलो दोस्तों, Laptop Master में आपका स्वागत है, मैं आपका दोस्त निशान्त आज श्वीर आपके सामने एक नई वीडियो और एक नए लापटोप के साथ, आज मैं ले के आओ आओ आपके लिए HP का Touch-end 2-in-1 Convertible Laptop EK1074TU, जी हाँ ये i5 13 जनेरेशन में है, 16 GB रहा है, 512 GB SSD और 14 इंचेस, Full HD के साथ, IPS डिस्प्ले है, Complete Detail आज हम इसकी देखेंगे, Unbox करेंगे, और कहीं मत जाएगा, वीडियो के अंतक बने रहेगा हमारे साथ, इस Laptop का Back Panel भी आपको हम Open करके दिखाएंगे, दोस्तों आगे बनने से पहले मैं आपको ये बता देता हूँ, ये Laptop हमे HP ने परवाइड कराया है, और जिस स्टोर से हमें ये Laptop मिला है, ये दिल्ली के अंदर करोल बाग में Omen Playground, जी हाँ, Omen Playground, HP World Hybrid स्टोर है दिल्ली का, जहां से हमें ये Laptop मिला है, अगर आपने भी Laptop लेना है, तो आप एक बार इस स्टोर पे जरूर विजिट करिएगा, डेफिनिटली आपको बेटर प्राइस मिल जाएगा, और हाँ दोस्तों, जो दोस्तों समाज साथ नहीं जुड़े हैं, जिनोंने अभी तक हमारे चनल सब्सक्राइब नहीं किया है, एक बाद चनल सब्सक्राइब जरूर कर लेजएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर देग चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, करते हैं लाप्टाप को अनबॉक्स, दोस्तों, लाप्टाप हमने अनबॉक्स कर लिया है, जो हर लाप्टाप में हमें मिलता है, एक मैनुवल, जिसे नॉर्मरी लोग नहीं पढ़ते, पावर कोड, प्रिम्यम पावर कोड होती है, जो भी HP के लापटॉप के साथ आती है, पावर एडप्टर, 65W का पावर एडप्टर है, राउंड पिन के साथ, देखें, मैं अब कंपनी को यह सिर्ष करूँगा, क्योंकि, देखें, 70,000 से अबाउब का लापटॉप है, अगर उसमें भी आप राउंड पिन ही देंगे, हाई रेन लापटॉप आते हैं, इसके साथ ये एक आपको एक्स्ट्रा मिलता है, स्टाइल monarch के साथ आपको ये स्टाइलिस जरूर मिलता है, जिससे आप स्क्रीन पर यूज कर सकते हैं, आपको अपन करके दिखाएंगे, लास्ट में, ये आता है हमारा लापटॉप चलिए लाप्टॉप ओपन करते हैं, देखें, बिल्ट क्वालिटी तो अगर हम देखें, पीछे एक साथ से जो भी हम touch and tune लाप्टॉप को अन्बॉक्स करते आ रहे हैं, अगर हम एन भी छोड़ दें तो, पाविलियन के अंदर बात करें तो आपको बिल्ट वैसी ही फील होगी, जो जादा डिफेंस नहीं है, बैक साथ भी भी देखेंगे तो यहां रबर ग्रीप, यहां वेंटिलेशन, इसके अलावा आपको बहुत अलग कुछ देखने को नहीं मिलेगा, तो चलिए दोस्तों, लाप्टॉप को एक हाथ से open, नहीं हो रहा है एक हाथ से open, दो हाथ की हमें जोड़ पड़ी, open हम करके देखते हैं, इसको बूट अप करते हैं, इतने दोस्तों इसके side के port देखते हैं, फिर देखेंगे laptop की configuration, laptop के left side में आपको चार पोर्ट दिखाई देते हैं, जो पहला port है, laptop को चार्ज करने के लिए, उसके बाद दो आपको port दिखाई देंगे, USB सबसे पहला port है, HDMI 2.1 आपके projector और LED TV कनेक्ट करने के लिए, फिर आपको मिलता है, USB Type-C 10 Gbps signaling rate के साथ, USB power delivery जिसमें display port है 1.4 और उसके बाद आपको एक बिलता है, headphone microphone combo 3.5 mm का audio jack, तो पहले दोस्तों देखते हैं, laptop की configuration क्या है, configuration आती ही, सबसे पहले बाद हमारी processor की आती है, और हम सबसे पहले processor देखते है, 13th generation Intel Core i5, 1335 U processor के साथ, देखे, U processor जो normal laptops होते हैं, वो U processor के साथ ही आते हैं, जो gaming's होते हैं, वो edge processor के साथ आते हैं, बाकि HP ने काफी laptops अपनी pavilion series के अंदर, pavilion plus में निकाल रखे, edge processor के साथ भी, उसकी videos भी हम बना चुके हैं, देखे, base speed अग frequency के साथ, यह आपको processor मिलता है, यह 4.6 GHz के साथ, आप base speed को देखे, आप परिशान मत होगेगा, क्योंकि base speed ही 1.3 है, अदरवाइस 4.6 GHz तक जाएगा, जब आपको जोद पड़ेगी, core 10 है, 10 core में मैं आपको बदा दूँ, इसमे performance core सिरफ आपको 2 मिलते हैं, efficient core है 8, जो maximum turbo boost frequency है, वो 4.6, वो सिरफ 2 cores के लिए है, 8 cores के लिए, जो maximum frequency है, वो है 3.4 GHz की, logical processor की बात करेंगे, वो 12 है, और L3 cache की बात करेंगे, वो भी 12 है, तो दोस्तों कभी भी इना, आप जब laptop लेने जा रहे हैं, तो हमेशा, आप सिरफ course मत देखेगा, आप ये भी देखेगा, कि performance core और efficient core कितने है, काफी लोग इसमें confusion में आ जाते हैं, मेमोरी बात करेंगे, 16 GB की RAM इसमें आपको मिलती है, speed है 3200 Mb, DDR4 इसमें RAM लगी भी है, दो slot है, दोनों के दो used है, वैसे तो मैं आपको बता दूँ, इसके अंदर inbuilt RAM है, जब laptop का back panel open करेंगे, तो आपको दिखा भी द बिलती है, 512 GB की, जिसकी capacity 477 GB है, GPU, graphics, Intel Iris graphics आपको इसमें मिलता है, shared graphics है, 7.9 GB, इसमें कोई भी अपनी graphics memory नहीं है, ना ही laptop में कोई graphics के चिप लगे भी है, तो इसलिए graphics के लिए ये laptop आपका नहीं है, Intel Iris XC graphics है, आप चोटे मुटे कामों के लिए इसको use कर सकते हैं, अदर व configuration की voice अभी आप सुन रहे थे, वो हमने इसी laptop के mic से record की थी, जिससे आपको इस laptop के mic की quality भी पता चल जाए, इस laptop में आपको 14 इंचिस का full HD IPS enabled multi-touch display मिलता है, जिसका resolution 1920 by 1080 है, glass की बात करेंगे तो edge to edge glass मिलेगा आपको, 250 nits की screen, low power है और 45% anti-AC के साथ आपको इसका display मिलता है, बात करेंगे, तो camera इसमें आपको true vision, 5 megapixel का camera मिलता है, with temple noise reduction के साथ, and integrated dual array digital microphone के साथ, आपको इसका camera मिलता है, इसमें full size, backlit, natural silver keyboard मिलेगा आपको, with fingerprint reader के साथ, numerical keyboard इसमें आपको नहीं मिलता है, तो दोस्तों चलते हैं, और laptop को करते हैं, back panel से open, दोस्तों, laptop हमारा open हो गया है, तो आइए चली देखते हैं, laptop में पार्ट, नहीं लापटोप के अदर आपको एक तो बैटरी दिखाई दे रही है, जिससे वन थाट पॉट्शन, laptop का, back panel का, बैटरी नहीं ले रखा है, और जो बाकी बचा हुए, उसको भी उन्हेंने काफी यहां पे खतम हो रहा है, यहां पे आपका प्रोसेसर लगा हुआ है, और जो connected होता है, फैन के साथ, इसके साथ में जो आपको space दिखाई दे रहा है, वहां पे आपकी RAM लगी वी है, जो soldered RAM है, आप जिसको अपग्रेड नहीं कर सकते, जी हाँ, 16GB की inbuilt RAM है, आप इसको अप ही open करना पड़ जाएगा, मैं इसको open करके नहीं दिखा रहा है, सिरफ अगर हम इसको tape को उतारेंगे और यहां पे यह aluminum का जो cover है, इसको अटाएंगे, तो इसके नीचे हमें SSD दिख दिख दियाएगी, लेकिन आप upgrade कर सकते हैं, additional SSD आप नहीं लगाज़ पाओगे, यहां प अगर आप इसमें देखेंगे, साथ में उसके दो speakers भी आपको दिखाए दे रहे हैं, दो दो watt के दो speaker आपको इसमें HP देता है, तो दोस्तों आज हमने unbox किया HP Pavilion EK 1074TU, जी हां, confused मत हुएगा, पहले HP का model भी आया था, वो था 0074TU, यह है 1074TU, configuration में देखी, i5 13 generation, 16 GB RAM, 512 GB SSD और 14 इंचिस के साथ touchscreen में आपको यह laptop HP ने दिया है, देखें, बात करेंगे अगर laptop की, तो laptop जो touchscreen में हमें चाहिए होता है, IPS display आपको मिल गया है, touchscreen आपको मिल गई है, fingerpin, reader आपको इसमें मिल गया है, 13 generation है, 16 GB RAM है, RAM जैसा कि हमने देखा, इसमें upgrade नहीं हो सकती है, मैं आपको जादो, जो भी solder RAM होती है, inbuilt RAM होती है, वो जादा अच्छी performance देती है, dim RAM से, जो slots में लगती है, उन RAM से, इसमें काफी अच्छी performance आती है, देखें, build quality की बात करेंगे, तो pavilion series है, metal body में आपको यह laptop मिलता है, जिसकी build quality बहुत ही better होती है, हम usage की बात करेंगे, देखें, मैं इसमें कहीं आपको यह नहीं बता पाऊँगा कि कमी कहा है, क्योंकि जो चीज हमें चाहिए होती है, वो हमें इस laptop के अंदर मिल जाती है, देखें, word excel या आपके office हो गया, आप Photoshop को रोडो का भी आप इसमें काम कर सकते हैं, लेकिन basic level पे, क्यो आप यह जरू सोच लिजीगा, क्योंकि 14 इंच का laptop है, numeric keypad इस पे बिलकुल भी नहीं आता है, क्योंकि जब भी हम accounting work करते हैं, या excel sheets बना रहे होते हैं, तो हमें काफी जोद परती है numeric keypad की, जो 14 इंची के laptop में आपको नहीं मिलता है, अगर आपको presentation देनी हो, या आपने online classes लेनी हो, जैसे आप इसको tablet पे भी आप इसको fold करके, 360 degree move हो जाता है, as a tablet भी work कर सकता है, तो इसमें आपको काफी beneficial रहेगा laptop, देखे, normally i3, i5, i7 आते हैं, जिसमें आपको ये HP ने i5 laptop दिया है, अगर हम बात करेंगे costing की, देखे, costing भी बहुत ही reasonable रखी है HP ने, ये market में आपको, वैसे मैं बता दू, 82,000 का price है, लेकिन market में आपको 78, 77, किसी भी price range में आपको इसके असपास मिल जाएगा, इस range के अंदर i5 touch screen का laptop मिल जायना बहुत ही better है, HP इसके साथ आपको one year की warranty देता है, और अगर आप upgrade करना चाहें, तो upgrade भी आप कर सकते है, one year से three year warranty में, time to time reasonable prices में, HP आपको offer देता रहता है, और हाँ, मैं हमेशा यही कहता हूँ, touch screen laptop के साथ आप accidental damage warranty जरू लीजेगा, जि हाँ, जिसको market में ADP के नाम से जाना चाता है, accidental damage protection, जिसके अंदर अगर accidentally laptop आपका damage हो जाता है, देखिए touch screen है, touch screen काफी costly आती है, अगर आपकी screen में damage कहीं भ करके देता है, लेकिन उसके लिए आपको जब laptop आप purchase कर रहे होंगे, HP वर्ड से, तो आपको accidental damage protection लेना होगा, जो बहुत ही reasonable prices पे market में आपको मिल जाएगा, मैं आपको यह कहूँगा, कि कभी भी आप accidental damage protection ले या extended warranty कराएं, तो हमेशा HP से ही कराएं, कभी भी third party से आप accidental damage protection या warranty कभी मत लीजेगा, जब भी आप HP वर्ड पे जाएंगे, तो वहाँ पर जो sales executive होगा, आप उससे पूछीगा कि accident damage protection आप कितने में provide करा रहे हैं, HP काफी reasonable rates पे आपको यह देता है, और 3 years का आपको मिलता है, 3 years तक आपको tension नहीं है, कि आपका laptop damage भी होगा है, तो आप ब आपको offers भी मिल जाएगी, तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें comment box में जरूर बताएगेगा, अगर वीडियो पसंद आईगे हो तो like जरूर कर दीजेगा, और अभी तक आपने हमारा channel subscribe नहीं किया है, तो subscribe जरूर कर दीजेगा, बेल आइकन जरूर पैस कर देगा, तो दोस्तों वीडियो के अंग तक हमारे साथ बने रहने का बहुत बहुत धन्यवाद, मिलेंगे अगली वीडियो में नए लाप्टॉप के साथ, जैहिंद